गुड मॉर्निंग क्लास नाइन का ग्रामर का पहला लेसन हम आज पढ़ेंगे। वर्ण विच्छेद, अनुसार, अनुनासिक तथा नुक्ता। तो इसमें से वर्ण विच्छेद से टू मार्क्स का क्वेश्चन गिरता है एग्ज़ाम में। अनुसार और अनुनासिक दोनों को मिला के टू मार्क्स का क्वेश्चन गिरता है और नुक्ता से एक मार्क्स का क्वेश्चन गिरता है। डेफिनेशन वगैरह इसमें कुछ नहीं गिरता, बस आपको वर्ण विच्छेद दो मार्क का करके दिखाना है। अनुसार अनुनासिक में दिए गए होंगे मात्रा, लेकिन गलत जगह पे दिए गए हैं, उनको सही स्थान पर लगाना होता है। और नुक्ता, जो कि आज हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे वर्ण विच्छेद। तो वर्ण विच्छेद टू क्लास से हम करते आ रहे हैं। तो आज हम यहाँ पे कुछ एग्ज़ाम्पल देखेंगे वर्ण विच्छेद के। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बहुत सारे एग्ज़ाम्पल दिए गए हैं वर्ण विच्छेद से। मैं आपको पहले एक सिंपल वर्ड करके दिखाती हूँ। सपोज़ दिया गया है काजल। का पहले इजी इजी वर्ड से हम करना स्टार्ट करेंगे। स्टार्टिंग से मैं करके दिखा दे रही हूँ, स्टार्टिंग से आपको बता रही हूँ। काजल, तो क में कौन सी मात्रा है पहले वो देखें। क में हलंत प्लस, क में कौन सी मात्रा है ना आ की मात्रा, क प्लस आ की मात्रा प्लस ज में हलंत प्लस ज में हलंत लिखने का मतलब होता है ये आधा हो गया, इसमें कोई भी मात्रा नहीं है तो अ लिखने से ये कंप्लीट हुआ, तो ज कंप्लीट हो गया। उसके बाद ल, उसके बाद ल को कंप्लीट करने के लिए अ यूज करेंगे, तो ये है काजल का वर्ण विच्छेद। अब एक मात्रा वाला देखते हैं, जैसे कोयल, कोयल का वर्ण विच्छेद देखते हैं। क में हलंत, ओ की मात्रा, को, य में हलंत, य में कोई भी मात्रा नहीं है तो अ, ल में हलंत, कोई भी मात्रा नहीं है तो अ। ये इजी वर्ड्स थे। अब कुछ डिफिकल्ट की ओर जाते हैं, जैसे सपोज दिया गया है अत्यधिक, अत्यधिक, इसका वर्ण विच्छेद कैसे करेंगे? अ कुछ भी अलग नहीं होता, अ में अ हो गया, त, त में हलंत, लेकिन यहाँ पे अ नहीं लगाएँगे। क्यों नहीं लगाएँगे? क्योंकि त आधा है, य, य पूरा है, अ लिखेंगे, ध लिखेंगे, ध में हलंत, छोटी ई की मात्रा, क, क में हलंत प्लस अ, यह अत्यधिक का वर्ण विच्छेद। अब रेफ वाला कुछ करते हैं, जैसे अर्पण, अ में हलंत, उसके बाद क्या है, र पहले सुनाई दे रहा है हम लोग को, तो र में हलंत, प, र यहाँ आधा क्यों लिखेंगे? क्योंकि ऊपर रेफ है, र पूरा कंप्लीट नहीं है, अर्पण अर्पण नहीं बोल, अर्पण, र थोड़ा सही हुआ, आधा र है, प में हलंत, अ, न में हलंत, अ। मैं अलग अलग टाइप का अलग अलग एग्जाम्पल आपको एक एक करके समझा दे रही हूँ। उसके बाद सपोज अनुसार या फिर अनुनासिक की मात्रा अगर आए आँगन, ऐसा अगर आए तो सिंपल इसमें चंद्रबिंदु लगा सकते हैं। अ में चंद्रबिंदु की मात्रा, ग में हलंत प्लस अ प्लस न प्लस य, ये एकदम सिंपल है।
अब हम कुछ रूल होते हैं, वैसा वाला करके देखेंगे। सपोज़ दिया है अंधा, अ में हलंत प्लस यहाँ पे जो न, न हर जगह न का उच्चारण नहीं होता है अनुसार में, कहीं पे म का भी उच्चारण होता है, तो कहाँ पे कौन सा लगेगा उसका अलग अलग रूल है। क्या रूल है वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले देखेंगे जिस अक्षर के ऊपर अनुसार लगा होगा उसके बगल वाले अक्षर को। तो किसके ऊपर अनुसार लगा है? अ के ऊपर अनुसार लगा है, उसको छोड़ देंगे। बगल वाला अक्षर क्या है? ध। तो ध हम लोग जब क ख ग पढ़ते थे तो हम लोग को वर्ग सिखाया गया था, क ख ग घ अंग। तो हम लोग को सिखाया गया था क वर्ग ख वर्ग। फिर से मैं कर करके बताती हूँ, जैसे क ख ग घ अंग, तो इसको बोला जाता था क वर्ग। इसका लास्ट वाला वर्ण देखेंगे अंगा। अगर क ख ग घ अगर रहता है तो वहाँ अंगा लगाएँगे। अगर च छ ज झ इया में से कुछ रहेगा तो वहां पे इया लगाएंगे। ट ठ ड ढ तो लास्ट में ढ लगेगा। त थ द ध तो लास्ट में न लगेगा। तो यहाँ पे देखेंगे ध, ध के लास्ट में क्या होता है? ध वाला लाइन आप पढ़ो, त थ द ध न, क्या रहता है लास्ट में? न। तो यहाँ पे क्या लगेगा? न में हलंत प्लस न आधा है पूरा नहीं है, प्लस ध प्लस आ। समझ में आया? उसी तरह का एक और वर्ड देखते हैं कुछ आ, वैसे ही ये वाला अनुसार ये वाला। तो देखेंगे यहाँ पे सपोज दिया है अंकित, तो अंकित में देखेंगे किसके ऊपर अनुसार है? ना आ के ऊपर अनुसार है। उसके बगल वाला अक्षर को देखेंगे क में लगा है। क का सबसे लास्ट वाला वर्ण क्या होता है? क ख ग घ अंगा। तो यहाँ पे अंगा लगा, अंगा में हलंत, अंग का काम हो गया। क में छोटी, त में आ। अंधा वैसे ही करके मैंने बताया पहले। आडंबर, आडंबर किसके ऊपर अनुसार है? ड के ऊपर है, उसके बारे में बात नहीं होगी, ब के बारे में बात होगी। पहले लिख दिए आ प्लस ड प्लस अ, यहाँ तक का काम हो गया। आडंबर ब कौन से वर्ण में आता है? प फ ब भ म। लास्ट वाला अक्षर क्या है? म। लिख के देखेंगे प फ ब भ म, लास्ट वाला अक्षर क्या है? म। तो यहाँ पे म लगेगा। म में हलंत प्लस ब प्लस अ प्लस र में हलंत प्लस अ। वैसे ही और कुछ देखेंगे, जैसे आपूर्ति का करके देखेंगे, अ में आ की मात्रा, प में बड़ी you plus आ पुर, प के बाद ही र सुनाई दे रहा है, र में हलंत, त में छोटी ही। वैसे ही और एक दो वर्ड देखते हैं हम यहाँ पे, देखते हैं जैसे कृत्रिम कृत्रिम कृत्रिम। क में कौन सी मात्रा है? री की मात्रा है। त्र को पहले अलग करना होगा। त्र कैसे बना होता है ना? त और र को मिलाने से त्र बनता है। प्लस ई प्लस म प्लस अ, कृत्रिम। और कुछ वर्ड्स हम देखेंगे, कुछ नया। सपोज़ दिया है विस्मित। विस्मित। इसका वर्ण विच्छेद अगर हम देखें, व में हलंत, छोटी ई, स में हलंत, अ नहीं लगाएँगे क्योंकि स क्या है? आधा है। उसके बाद क्या है? ना म है, म में कौन सी मात्रा है? छोटी की मात्रा है, त में कोई मात्रा नहीं है तो अ, विस्मित। समझ में आया सबको को? वैसे ही अगर देखिए संपत्ति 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 का वर्ण विच्छेद देखते हैं हम। तो संपत्ति के वर्ण विच्छेद में देखेंगे, सबसे पहले स लिख दिए, स में अ लिख दिए। अब देखना है किसके ऊपर अनुसार है ना स के ऊपर। स की बात नहीं होगी, प की बात होगी। प के लास्ट में क्या आता है? प, फ, ब, भ, म। म लिखे, म में हलंत लगाए, इसका काम खत्म हो गया। उसके बाद प में हलंत, प में कोई भी मात्रा नहीं है तो अ आधा त, यहाँ पे डबल त है, एक आधा त है, एक पूरा त है, एक आधा त लिख के छोड़ दिए, प्लस एक पूरा त और उसमें छोटी की मात्रा। तो ये था वर्ण विच्छेद। इससे टू मार्क्स का क्वेश्चन आता है, टू क्लास आप करते हैं और इसमें ऐसा लगता है कि मुझे आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। उसके बाद आता है अनुसार और अनुनासिक। अनुसार और अनुनासिक सबको को पता है। अनुसार मतलब जो बिंदु लगाते हैं उसको बोलते हैं हम अनुसार, और अनुनासिक मतलब चंद्र बिंदु। सपोज कुछ क्वेश्चन दिए होंगे, मैं आपको करके बताती हूँ। सैंपल बुक से हम करेंगे। ऐसे कुछ क्वेश्चन होंगे। सपोज दिया गया होगा च य च ल, ये पुराने तरह में ऐसे लिखा जाता था। अब इसको बोला गया है चंचल में उचित स्थान पर अनुसार लगाकर मानक रूप लिखिए। इसको सही तरीके से लिखना है तो चंचल, ये है अनुसार। वैसे ही आंवला दिया गया है, आंवला, ये रॉन्ग, ये दिया गया आंवला सब में उचित स्थान पर अनुनासिक लगाइए, अनुनासिक मतलब चंद्र बिंदु, तो ये रॉन्ग है, आंवला, ये है इसका सही आंसर। वैसे और भी क्वेश्चन देखेंगे हम। सपोज दिया है आरंभ, पुराने तरीके में ऐसे लिखा जाता था आरंभ, अभी हम लोग कैसे लिखते हैं आ र में ऊपर बिंदु भ, आरंभ। हम्म, वैसे ही बांधना, बांधना में ध के ऊपर बिंदु चंद्र बिंदु दे दिया गया है, बोला गया है कि चंद्र सही जगह पे चंद्र बिंदु लगाओ, तो कहाँ पे लगेगा चंद्र बिंदु, यहाँ पे लगेगा बांधना। और भी कुछ एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ, करके दिखाती हूँ। सपोज डंडा, ड, न, डा, ऐसे लिखा गया है, इसमें अनुसार लगाने बोला तो आप कैसे लिखेंगे? डंडा। चांदनी लिखा गया है, इसमें बोला गया है कि चंद्र बिंदु लगाओ तो आप कैसे लगाएँगे? चांदनी। तो ये सबसे सिंपल है, बस अनुसार और अनुनासिक आपको देख कर लगाना है। उसके बाद आता है नुक्ता। तो नुक्ता क्या है? नुक्ता एक ऐसे डॉट के जैसा होता है। जब हम जैसे ज ज नहीं बोल के हम बोलते हैं ज, फ, तो उस जगह पे हम लोग नुक्ता लगाते हैं। उसका एग्जाम्पल देने से आपको समझ में आएगा। जैसे लिखा होगा जख्म, बोला गया होगा इसमें सही स्थान पर नुक्ता लगाओ, तो हमेशा बस याद रखना दो ही अक्षर में नुक्ता लगते हैं, ज और फ। ज फ, उच्चारण थोड़ा चेंज हो जाता है। तो इसमें आंख बंद करके बस ज के नीचे यहाँ पे डॉट लगा देना है। और भी कुछ क्वेश्चन मैं बताती हूँ आपको, जैसे होगा फरियाद, फरी या द, फ, तो यहाँ पे फ के नीचे नुक्ता लगा देना है। और भी एक दो क्वेश्चन देती हूँ। दफ्तर, दफ्तर कहाँ पे लगाना है? फ और ज के नीचे। बस दो ही अक्षर हैं जिनके नीचे नुक्ता लगाना है। ये फ्री में आपको वन मार्क्स मिलने वाला है। जरूरत, जरूरत हम लोग बोलते हैं लेकिन होता है जरूरत, तो यहाँ ज के नीचे एक डॉट लगा देना है, ये है नुक्ता। तो आज हमने तीन चीज पढ़ा, क्या क्या पढ़ा? एक वर्ण विच्छेद, दूसरा आपको क्या पढ़ा? अनुनासिक, अनुसार और नुक्ता। फर्स्ट वाला जो है वर्ण विच्छेद, उससे टू मार्क्स का क्वेश्चन गिरेगा, और उसके बाद आता है अनुसार अनुनासिक, उन दोनों को मिला के आपको टू मार्क्स का क्वेश्चन गिरेगा। उसके बाद है नुक्ता, नुक्ता से एक मार्क्स का क्वेश्चन गिरेगा। और इसके पहले गिरता है अपठित गद्यांश और अपठित काव्यांश, उसमें क्या होगा, एक पैसेज दिया रहेगा। सपोज मैं आपको एक एग्जांपल दिखाती हूँ। एक पैसेज दिया रहेगा, उस पैसेज को आपको पढ़ना है और उस पैसेज से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर होंगे, वो आपको करने हैं, वो फिफ्टीन मार्क्स का है। और उसके बाद एक काव्यांश, एक कविता दी रहेगी, एक कविता को पढ़ना है और उससे कुछ रिलेटेड क्वेश्चन आंसर रहेंगे, ये दोनों मिलाकर होगा फिफ्टीन मार्क्स का। एक अपठित मतलब ये आपको बुक से रिलेटेड नहीं होगा, कहीं बाहर से होगा, दोनों को मिला के अपठित गद्यांश अपठित पद्यांश दोनों को मिला के फिफ्टीन मार्क्स का है। एक स्टोरी से होगा और एक कविता से होगा, दोनों को मिला के फिफ्टीन मार्क्स का होगा। कुछ क्वेश्चन आंसर होगा, आपको उसमें से करना है। ग्रामर पोर्शन में टू मार्क का वन विच्छेद गिरेगा, टू दोनों को मिला के टू मार्क्स का वन विच्छेद, उसके बाद टू मार्क्स का होगा आप लोग का अनुसार अनुनासिक और वन मार्क्स का नुक्ता। और आगे जो ग्रामर पोर्शन पोर्शन बाकी रह गया वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you.